किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, आज की जो वीडियो है ये अधिकतर जो गार्डनिंग करते हैं या किचन गार्डनिंग करते हैं उनके लिए है, और जो भाई highdensity के प्लांटेशन की हुई है और जब उनके पौधे मिल जाते हैं तो हेडबैक कटिंग का मैंने बताया था, उसके बाद क्या काम करते हैं उस पर आधारित है। अक्सर जब लोग मुझे घर पर बुलाते हैं, मैंने देखा है कि वो कहते हैं कि मेरे पास एक अमरूद का पौधा है या दो पौधा है या लगाने जा रहे हैं, तो उसमें कुछ मुख्य गलतियां हैं और मैंने देखी है, वो ये है कि वो ये ध्यान नहीं रखते कि पौधे को कहाँ पर लगाना चाहिए और दीवार किस दीवार के साथ में लगाना चाहिए। कभी भी पौधे को जो आपकी दक्षिण की दीवार है उसके पास नहीं लगाना चाहिए। अगर उत्तर की दीवार के पास लगाते हैं तो फिर भी समझ में आता है, या पश्चिम की दीवार के पास लगाते हैं तब भी समझ में आता है। दूसरा है कि उसकी दीवार से कितनी दूरी होनी चाहिए, तो कम से कम आपको दीवार से तीन फीट दूर पेड़ को लगाना चाहिए, कम से कम बता रहा हूं मैं। ये पौधा मेरा देखिए, ये करीब पाँच साल का पौधा है और इसकी मैंने पहले दिखाई थी वीडियो में कि मैंने हेड बैक कटिंग की थी। देखिए कितनी मोटी टहनियाँ मैंने काटी है। घर पर हमें पौधे को बहुत बड़ा नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब पौधा बड़ा होगा तो उसकी जो ये जड़ें होंगी ये भी बहुत दूर तक जाएंगी। छोटा पौधा रखने तक अभी आप देखिए कि मैंने यहाँ तक एक दो तीन, तीन फीट से बाहर इसकी जड़ें नहीं जाएगी। दूसरा ये ध्यान रखना है कि जो मैंने गलतियां देखी हैं कि लोग पानी यहाँ पर देते हैं, उसके तने के पास पानी देते हैं, बहुत छोटी सी जगह रखते हैं, वहाँ पानी देते रहते हैं, पानी देते रहते हैं। जब पानी देते हैं तो उसमें क्या होता है कि वहाँ पर जड़ें वहीं की वहीं घूमती रहती हैं और उनमें फंगस आ जाती है और उससे पौधे पर कोई भी फल नहीं लगता, या लगते हैं फूल आते हैं तो गिर जाते हैं। तीसरी चीज क्या है कि जो खाद डालते हैं वो यहाँ पर कभी नहीं डालना चाहिए। आप देखिए मैंने डेढ़ फुट दूर एक नाली बनाई है और उस नाली में खाद दिया है। अक्सर मैंने देखा है कि लोग यहीं पर खोदकर खाद डाल देते हैं, कभी ना ये गलती करें, क्योंकि यहाँ भोजन वाली जड़ें नहीं होती। हर साल जितनी कैनोपी फैलेगी उतना कम से कम ये छः इंच की एक गहरी नाली करिए, इसको छः से आठ इंच गहरा करिए ताकि यहाँ की जो छोटी बारीक जड़ें हैं वो कट जाएं, और फिर उनके ऊपर कुछ दिन धूप लगाकर अच्छा खाद डालिए। तो इसमें कम से कम भी आप 10 किलो वर्मी कंपोस्ट डालिए और थोड़ा सा हो सकता है तो डीएपी ज़रूर डालिए, 100 ग्राम और 100 ग्राम पोटास डालिए। इतना डालकर इसमें थोड़ा सागरिका भी डालिए और ह्यूमेत्सु जो पाउडर वाला आता है इफ्को का, थोड़ा वो भी डालिए, करीब 20 ग्राम ह्यूमेत्सु डाल दीजिए और पचास से 100 ग्राम सागरिका, ये सब मिलाकर ये न्यूट्रिएंट का काम करेंगी और बायोस्टिमुलेंट का काम करेंगी। तो इन सबको मिलाकर पानी दीजिए। ध्यान एक बात का रखना, कभी भी डीएपी या जो भी केमिकल खाद डालते हैं उसके साथ कोई भी सल्फेट और calcium नहीं डालना, ध्यान रखिए। जब भी कोई आप केमिकल डालते हैं और उसमें डीएपी या एसएसपी होता है तो कोई भी जैसे zinc sulphate, ferrous sulphate, magnesium sulphate कोई नहीं डालेंगे, इवन के चूना भी नहीं डालना है, ये ध्यान रखना है। तो इस तरह से यहाँ पर डालिए इसको। अब हमने जो कटिंग की थी, गहरी कटिंग की थी, आप देखिए कितने इसमें कल्ले निकले हैं। अगर हम इन सभी कल्लों को रख लेंगे तो हमारे पौधे की उचित बढ़ोतरी नहीं होगी। अभी क्या है, हमें इनको बढ़ाना है और मई के अंत तक इनको बहुत ले जाना है। तो ये ध्यान रखना है, जैसे इस जगह पर बहुत सारे कल्ले आए हुए हैं, देखिए, तो इनमें से ये बाईपास कटर है जो प्रूनर है, इनमें से आराम से आप इनको इस प्रकार हटाइए, थोड़ा कम करिए इनको, जितना कम करेंगे उतनी ही अच्छी टहनियाँ चलेंगी इनकी। ये देखिए, इसकी कटिंग मैंने नवंबर में की थी तो बहुत अच्छी इस पर जो है ना, आ, आ, इसमें फरवरी में ही फुटान शुरू हो गई थी और कुछ मैंने बताया भी था। तो आप थोड़ा इनको कम करिए, इसे हम थिनिंग बोलते हैं। इससे क्या होगा कि 10 कल्लों में एनर्जी जाने के बजाय वो 2 या 3 में जाएगी और वो बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। क्योंकि हमें इसे कम से कम 2 फुट का करना है और जब 2 फीट का हो जाएगा तो जब इसको आधा कट करेंगे तो इसमें बहुत अच्छे फूल आएंगे। ये देखिए, ये मैं बता रहा हूँ आपको, ये क्यों करना है कि आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है थिनिंग करते कि कोई भी शाखा एक दूसरे को क्रॉस न करे। ये नीचे की तरफ जा रही है, इसे मैं हटा दूंगा, मैं नीचे की तरफ नहीं लूँगा। ये भी मेरी एक्स्ट्रा है क्योंकि मुझे ये शाखा बढ़ानी है। इसकी देखिए, इसमें से बहुत सी शाखाएं चल गई, इन सबको मैं हटाऊँ। मैं इसका बाईपास का इसलिए प्रयोग कर रहा हूँ, नहीं तो ये छोटे वाले हाथ से भी हटा सकते हैं। इसे ध्यान से देखिए, इसमें कितनी सारी हैं, इसमें से भी निकल गई हैं। आप इन सबको हटाइए। अब कुछ भाई ये कहेंगे कि त्यागी जी एक दो पौधे में तो ये हो सकता है, पर जब किसी का एक एकड़ या दो एकड़ हो तब कैसे करेंगे? भाई देखिए, करना तो ज़रूर पड़ता है। घर में दस आदमी हैं तो दस के लिए कमाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, है ना, और उतना भोजन उनको देना पड़ेगा।
इसीलिए कोई भी पद्धति अपनाते हुए जो बड़े किसान हैं, अगर वो highdensity पे कर रहे हैं और उनके पौधे मिल गए हैं तो कम से कम पाँच साल के बाद में उन्हें हेडबैक कटिंग करनी ही है और उसमें ये सब कार्य करने पड़ेंगे, वरना आपकी उपज पर फर्क पड़ेगा। जितनी कम रखेंगे उतनी ही अधिक आपकी तेजी से ये बढ़ेंगी, क्योंकि अभी हमें इसमें सिर्फ वानस्पतिक वृद्धि करनी है, यानी शाखाओं को तेजी से बढ़ाना है और कुछ नहीं करना है। इसके साथ एक आता है उन एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस, पाँच ग्राम प्रति लीटर, उसका इस पर पंद्रह दिन में एक बार स्प्रे कीजिए। और एक ले लीजिए नीम क्योर, जो नीम का तेल आता है उसका इफ्को पर बहुत अच्छे प्रोडक्ट मिलते हैं, जैसा अजा पावर या निरंजन जेल होता है। पंद्रह दिन में उसका स्प्रे अवश्य करें, वो कीड़ों से मुक्ति देगा। ये घर वाले कभी भी केमिकल को अवॉइड करें। पंद्रह दिन में यानी अमावस्या और पूर्णिमा या उससे एक दिन पहले या दो दिन पहले इसको अवश्य करें। पौधे साफ हो या बीमारी हो तो अवश्य करते रहें। घरों में एक और समस्या आती है कि अक्सर देखा है एक सफ़ेद सफ़ेद फफूंदी सी आ जाती है इन पे, वो मिली बग होती है। और mealybug की एक खासियत है कि ये कभी भी उड़कर पौधों पर नहीं पहुंचती। ये क्या करती है कि ये ज़मीन से चलती है। तो इसके लिए दो काम करें, एक तो अपना जो है नीचे से सफाई रखें और यहाँ पे एक प्लास्टिक की पन्नी बांध दें, इतने हिस्से में, इतनी चौड़ी जितनी मेरी ये चार उंगली इतनी चौड़ी पन्नी बांध दें ऐसे, और उस पर धागा लपेट दें और फिर हल्का सा ग्रीस लगा दें, तो कोई भी ऊपर नहीं चढ़ पाएगी। अगर पहले से चढ़ भी गई हैं तो आप थोड़ा सा साबुन का घोल बनाएं, जो आपका बर्तन धोने का लिक्विड होता है उसका घोल बनाने या जो निरमा पाउडर का घोल बना लें और उस घोल से उन पर छिड़क दीजिए तो आपकी वे मर जाएंगी। घर पर कभी भी केमिकल का इस्तेमाल न करें। ये जो मैंने बताया है ये बहुत अच्छा बताया है। इस प्रकार जब ये करेंगे और ये आपके अच्छे बड़े हो जाएंगे तो इसकी कटिंग हम मई के एंड में या जून के पहले हफ्ते में करेंगे और मैं दिखाऊंगा आपको कि सर्दियों के कितने अच्छे अमरूद लगते हैं। किसान साथियों, ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।